Hello friend, welcome to my YouTube channel online school. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अनुशीलन प्रश्न कौशल के बारे में। सबसे पहले आप अपने महाविद्यालय का नाम लिखेंगे, उसके बाद छात्राध्यापक का नाम लिखेंगे, उसके बाद एक खाका खींचते हैं। इसको आपको ब्लैक बोर्ड पर भी खींचना रहता है, जैसे इसमें लिखा गया है वैसे वैसे आपको ब्लैक बोर्ड पर भी लिखना रहता है। दिनांक, कक्षा, वर्ग, विषय, उप विषय, कालांश और अवधि। दिनांक है आज का पंद्रह फरवरी 2020, कक्षा है सात, वर्ग है ए, विषय है विज्ञान, उप विषय है पदार्थ विज्ञान, कालांश है थर्ड पीरियड और अवधि है आठ मिनट। प्रकरण है जल। जब आप प्रकरण लिख देते हैं तो बच्चे समझ जाते हैं कि आज सर जी जल के बारे में ही कुछ हमको बताएंगे या हमसे कुछ पूछेंगे। उसके बाद हम कौशल के घटक लिखते हैं। इसके पांच घटक हैं: संकेत देना, विस्तृत सूचना प्राप्ति, पुनः केंद्रीकरण, पुनः प्रेषण और आलोचनात्मक सजगता। हम बच्चों से फिर क्वेश्चन करते हैं अनुशीलन प्रश्न कौशल के कथन। इसमें क्रम संख्या, छात्राध्यापक के प्रश्न और छात्र छात्रा के उत्तर। हम पूछेंगे बच्चों से जल की कितनी अवस्था होती है, तो बताएंगे सर जल की तीन अवस्था होती है। फिर हम पूछेंगे उन तीनों अवस्थाओं के नाम बताइए, तो बच्चे बताएंगे सर ठोस, द्रव, गैस। ठोस रूप में होता है जब बर्फ होता है, द्रव में होता है अधिकांशतः तो द्रव में ही जल होता है। और फिर हम पूछेंगे गैस कब होता है, तो बच्चे बताएंगे जब यह गर्म होता है तो यह जल वाष्प बन जाता है। फिर हम पूछेंगे जल का रासायनिक सूत्र बताइए, तो बच्चे बताएंगे एच टू ओ। फिर हम पूछेंगे उनसे कि जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के कितने परमाणु संयोग करते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर जल में हाइड्रोजन दो भाग होता है और एक भाग ऑक्सीजन होता है। अगर वो नहीं बता पाएंगे तो हम उनको संकेत के माध्यम से इसको बता देंगे कि दो भाग हाइड्रोजन और एक भाग ऑक्सीजन होता है। फिर हम बच्चों से पूछेंगे कि बच्चों ये बताइए कि जल बर्फ कब बनता है, तो बच्चे बताएंगे सर जब तापमान जल का जीरो डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है तो यह बर्फ बन जाता है। फिर हम पूछेंगे जल वाष्प में कब परिवर्तित होता है, तो बच्चे बताएंगे जब जल का तापमान हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है तब वह जल वाष्प में परिवर्तित होने लगता है। फिर हम क्वेश्चन करेंगे बच्चों से कि जल का घनत्व अधिकतम कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है, तो बच्चे बताएंगे सर जल का अधिकतम घनत्व चार डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है। अगर मान लीजिए वो नहीं बता पाएंगे तो हम उनको संकेत के माध्यम से बताएंगे। उसके बाद हम पूछेंगे कि जब जल का विद्युत अपघटन करते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है, तो बच्चे बताएंगे सर जब हम जल में विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो जल के अणु जो होते हैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस में टूट जाते हैं। फिर हम उनसे क्वेश्चन अब नहीं करेंगे क्योंकि अनुशीलन कौशल में आठ दस क्वेश्चन आप कर सकते हैं। उसके बाद निरीक्षण तालिका, इसमें कौशल के घटक और टैली चिन्ह रहेगा। जो निरीक्षक होगा आपने कितने कौशल का प्रयोग बच्चों के बीच में किया है उस पर सही का निशान लगाएंगे, नहीं तो नहीं लगाएंगे। उसके बाद सुझाव सुझाव और आलोचना। निरीक्षक जो रहेगा आपके शिक्षण में अगर कुछ कमी या सुझाव देना रहेगा तो अपने विचार को वहाँ पे व्यक्त करेगा। उसके बाद हस्ताक्षर निरीक्षक और हस्ताक्षर पर्यवेक्षक। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल ऑनलाइन स्कूल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद। वंदे मातरम।